हेलो एवरीवन, मैं Sanchita Jain Magnet Brains Hindi medium channel पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। Magnet brains प्रोवाइड कराता है आपको क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री, और हम प्रोवाइड कराते हैं आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सारे कोर्सेज। जी हाँ, तो देर किस बात की, आइए और जुड़िए Magnet Brains के साथ। तो आज के सेशन में मैं आपके लिए लेके आई हूँ social science class 9th की, जिसमें अपन देखने वाले हैं इकोनॉमिक्स का bihar board का चैप्टर बेकारी या बेरोजगारी का कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, यानी कि one shot revision बेकारी या बेरोजगारी का। तो सबसे पहले क्या करना है आपको, <coughs> सबसे पहले जो है आपको ज़्यादा से ज़्यादा आज के सेशन को लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा अपने सारे फ्रेंड्स के साथ, सारे स्टूडेंट्स के साथ जो है इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। तो इस काम में, इस नेक काम में देर बिल्कुल नहीं करना है, फटाफट से जल्दी से जल्दी लाइक कर दो, जल्दी से जल्दी शेयर कर दो। उसके बाद हम बढ़ेंगे आगे, जिसमें हम आज कंप्लीट चैप्टर रिवीजन करने वाले हैं बेकारी या बेरोजगारी का। Class 9 social science economics Bihar board का ये चैप्टर है। तो चलिए <coughs> जल्दी से फटाफट से अपन इसको शुरू करते हैं और सबसे पहले इसमें हम देखते हैं इंट्रोडक्शन पार्ट को। ठीक है, किसी भी चैप्टर का सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या होता है, वो होता है चैप्टर का इंट्रोडक्शन, यानी कि परिचय। ठीक है, तो परिचय में हमें क्या-क्या देखना है? <coughs> परिचय में हम देख रहे हैं बेकारी क्या होती है। सबसे पहले पहले पार्ट में क्या देखेंगे, बेकारी क्या है, यानी कि बेरोजगारी क्या होती है। उसके बाद बेरोजगारी के प्रकार देखेंगे, बेरोजगारी कितने प्रकार की होती है। मूल रूप से मुख्यतः दो प्रकार की होती है बेरोजगारी, एक होती है ग्रामीण बेरोजगारी और <coughs> दूसरी आपकी होती है शहरी बेरोजगारी। एक कौन सी ग्रामीण बेरोजगारी, एक होती है आपकी शहरी बेरोजगारी होती है। अब ग्रामीण बेरोजगारी के भी दो प्रकार होते हैं। ग्रामीण बेरोजगारी के दो प्रकार कौन-कौन से होते हैं? ग्रामीण बेरोजगारी के दो प्रकार होते हैं, एक मौसमी बेरोजगारी, कौन सी? <coughs> चलिए मैं बता देती हूँ आपको इसके दो प्रकार कौन-कौन से हैं। एक है मौसमी बेरोजगारी <coughs> और एक होती है आपकी प्रच्छन्न या छिपी हुई बेरोजगारी, छिपी बेरोजगारी। ठीक है, चलो इसके बाद हम देखें बेरोजगारी का दूसरा प्रकार, तो जो क्या है वो है शहरी बेरोजगारी। अब शहरी बेरोजगारी का प्रकार क्या हो सकता है? शहरी बेरोजगारी का जो प्रकार है वो तीन प्रकार की होती है। तीन प्रकार की होती है शहरी बेरोजगारी। एक प्रकार होता है शिक्षित बेरोजगारी, दूसरा होता है औद्योगिक बेरोजगारी और तीसरा प्रकार जो है आपका होता है तकनीकी बेरोजगारी, यानी कि टेक्निकल बेरोजगारी, ठीक है। तो ये अपन देखेंगे इसके पहले पार्ट में। दूसरा पार्ट देखें इंट्रोडक्शन का, उसमें क्या-क्या देखना है कि बेकारी का जन्म, बेरोजगारी कैसे उत्पन्न हुई, कैसे बेरोजगारी का जन्म हुआ, यानी कि बेरोजगारी के कारण क्या-क्या हैं, किन कारणों से बेरोजगारी पनपती है। <coughs> अब जिन कारणों से बेरोजगारी पनपती है उन कारणों को दूर कैसे किया जाए, यानी कि बेरोजगारी को कम कैसे किया जाए। तो बेकारी को कम करने के कुछ उपाय भी देखेंगे, जिसमें हम देखेंगे कुछ सरकारी प्रयास और कुछ गैर सरकारी प्रयास, यानी कि बेरोजगारी कम करने के लिए सरकार की तरफ से क्या प्रयास किए गए, सरकारी प्रयास क्या-क्या किए गए और दूसरी तरफ गैर सरकारी प्रयास क्या-क्या किए गए। ये हो गई बात <coughs> दो पार्ट्स की, ठीक है। अब तीसरे पार्ट में हम देखेंगे बेकारी का प्रभाव। बेकारी का प्रभाव क्या होता है, बेकारी के यानी बेरोजगारी के सामाजिक तौर पर क्या प्रभाव देखने को मिलते हैं और आर्थिक रूप से बेरोजगारी के क्या प्रभाव देखने को मिलते हैं। ये सारी बातें जो है हमें इस चैप्टर के अंतर्गत देखनी है, जिसका आज हम आपको एक कंप्लीट चैप्टर रिवीजन कराने वाले हैं। तो आज के इस धमाकेदार सेशन को, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन को, जिसमें बेरोजगारी नाम के चैप्टर का कंप्लीट चैप्टर रिवीजन आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है, उस सेशन को आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर देना है और जल्दी से फटाफट से शेयर कर देना है। क्लियर हुई बात? ये दो रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है, जैसे ही आप कोई भी सेशन ज्वाइन करें, सबसे पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको ये दो काम करना ही है। तो हमने देख लिया कि इस चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है। <coughs> ये बात हो गई। अब जो इंट्रोडक्शन अपन ने देखा, एक इंडेक्स के तौर पे देखा कि हमें ये चीज़ें इसको पढ़नी है चैप्टर में, उनको भी अब फटाफट से अपन पढ़ लेते हैं। और ये चैप्टर जो है हम कई पार्ट्स में पढ़ चुके हैं और इसके अलावा इसके अभ्यासगत प्रश्नोत्तर सॉल्व कर चुके हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी सॉल्व कर चुके हैं। यानी कि तीन पार्ट में चैप्टर कंप्लीट किया और बाकी के तीन पार्ट में question answer, most important question answer और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी सॉल्व करें। अब, अब क्या करने वाले हैं, <coughs> अब जो है आज कंप्लीट चैप्टर रिवीजन हम करने वाले हैं। क्लियर हुई बात? तो इतना जो अपन ने पहले छह पार्ट्स में पढ़ा है उससे आपको जो है चीजें सारी समझ में आ गई होंगी बेरोजगारी की, ठीक है, पूरे चैप्टर की सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। अब फटाफट से एक ओवरव्यू के तौर पे जो है हम रिवीजन कर लेते हैं इसका, ठीक है। परिचय के बाद हम बढ़ते हैं आगे। परिचय में पहली बात हमने क्या देखी थी, बेकारी क्या होती है, यानी कि बेरोजगारी क्या होती है। तो बेकारी की परिभाषा क्या है यहाँ पे? बेकारी की परिभाषा है, <coughs> सबसे पहली बात तो बात करें कि बेकारी एक जो है आर्थिक समस्या है। बिल्कुल है, बेरोजगारी जो है एक आर्थिक समस्या ही है। बेरोजगारी की स्थिति, स्थिति को कहते हैं कि सिचुएशन को unemployment कहा जाता है कि जहां व्यक्ति को रोजगार ना मिले।
रोजगार ना मिलने से क्या मतलब है? ये मतलब है कि उसके पास पैसा कमाने का साधन नहीं है, आय का स्रोत नहीं है। तो कैसी समस्या ये आपको दिखती है? पैसा आना या आय आना, इनकम होना या ना होना, ये क्या बातें हैं? ये आर्थिक बातें हैं। तो बेरोजगारी कैसी समस्या हुई? बेरोजगारी एक आर्थिक समस्या हुई। तो बेरोजगारी एक आर्थिक समस्या है जिसका गरीबी से घनिष्ठ संबंध है, यानी कि बेकारी और बेरोजगारी, सॉरी बेकारी और गरीबी, ठीक है, बे, बेकारी या बेरोजगारी और गरीबी क्या है? एक दूसरे की पक्की सहेलियाँ हैं एक तरीके से कहा जाए तो। कैसे? कैसे? अगर व्यक्ति बेरोजगार होगा तो गरीब तो होगा ही, बेरोजगार होगा उसके पास रोजगार का साधन नहीं होगा, पैसे नहीं आएँगे, आय का स्रोत नहीं रहेगा, तो धीरे धीरे गरीबी बढ़ती जाएगी, ठीक है। तो ये दोनों क्या है, एक दूसरे से संबंधित हैं, इन दोनों के बीच एक घनिष्ठ संबंध पाया जाता है। अर्थव्यवस्था में <coughs> अब बेरोजगारी क्या होती है, इस बात की तरफ गौर करना। तो अर्थव्यवस्था में व्यक्ति प्रचलित मजदूरी दर पर काम करना चाहता हो, लेकिन लेकिन क्या है, लेकिन उसे काम ना मिले तो उसे बेकार या बेरोजगार कहा जाता है। तो बेकार या बेरोजगार किसे कहा जाता है कि अर्थव्यवस्था में व्यक्ति प्रचलित मजदूरी दर पर काम करना चाहे, लेकिन लेकिन उस मजदूरी दर पर भी उसे काम ना मिले तो उसे क्या कहेंगे, बेकार या बेरोजगार कहेंगे। और इस उस स्थिति को क्या कहेंगे, बेकारी या बेरोजगारी की स्थिति कहेंगे। क्लियर हुआ कंसेप्ट कि बेकारी या बेरोजगारी क्या होती है। आगे बढ़े तो दूसरे शब्दों में कहा जाए तो काम चाहने वाले व्यक्तियों को <coughs> ध्यान देना, काम चाहने वाले व्यक्तियों को इच्छा व योग्यता, कौन कौन सी बातें कि काम करने की इच्छा भी है, काम करने की योग्यता भी है, यानी कि क्वालिफिकेशन भी है, और ये दोनों के होने के बाद भी, ये दोनों के होने के बाद भी जब प्रचलित मजदूरी दर पर, किस पे, प्रचलित मजदूरी दर पर काम रहने पर भी काम ना मिल पाए तो हम ऐसी स्थिति को क्या कहेंगे, उस स्थिति को हम बेकारी या बेरोजगारी की स्थिति कहेंगे। क्लियर हुई बात? चलिए <coughs> तो अब इतना सब कुछ समझने के बाद, इतनी बातें जानने के बाद दो मुख्य बातें क्या निकल के आती हैं बेकारी की धारणा में, यानी कि बेरोजगारी के कंसेप्ट में दो मुख्य बातें निकल के आती हैं। कौन-कौन सी? एक है <coughs> काम को खोजना। काम खोज रहा है व्यक्ति लेकिन काम नहीं मिल पा रहा है, काम करने की योग्यता है, इच्छा है, तब भी काम ना मिल पाना, ठीक है। और काम के लिए उपलब्ध रहना, यानी कि काम खोज रहा है और काम के लिए उपलब्ध भी है, तब भी काम उपलब्ध नहीं है उसके लिए। व्यक्ति काम खोज रहा है, व्यक्ति काम करने के लिए उपलब्ध है, लेकिन व्यक्ति के लिए काम उपलब्ध नहीं है, यानी कि काम नहीं मिल रहा उसे, एक साधन नहीं मिल रहा आय कमाने के लिए, ठीक है, आय कमाने का जरिया नहीं मिल रहा, पैसे कमाने का एक साधन नहीं मिल रहा। तो दो बातें क्या क्या है कि व्यक्ति काम खोज रहा है और काम करने के लिए उपलब्ध भी है, तब भी उसे काम उपलब्ध नहीं है, यानी कि काम नहीं मिल पा रहा, तो वो क्या स्थिति है? वो है बेकारी या बेरोजगारी की स्थिति है। क्लियर हुई बात? चलिए <coughs> तो बेकारी की परिभाषा क्या है, यानी कि बेकारी क्या है, ये बात आपको समझ में आ गई। बढ़े आगे, अब चलो बढ़ते हैं आगे। <coughs> अगला जो है अपना पॉइंट है बेरोजगारी के प्रकार। बेकारी क्या मतलब कितने प्रकार की होती है? तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही चैप्टर के शुरुआत में इंट्रोडक्शन में बताया था कि बेरोजगारी जो है दो प्रकार की होती है। एक होती है आपकी ग्रामीण बेरोजगारी और एक होती है आपकी शहरी बेरोजगारी। ग्रामीण बेरोजगारी के दो प्रकार मैंने आपको बताए थे। एक बताया था मैंने आपको मौसमी बेरोजगारी और एक आपको बताया था प्रच्छन्न बेरोजगारी, यानी कि छिपी हुई बेरोजगारी। ठीक है, अब शहरी बेरोजगारी के मैंने कौन से तीन प्रकार आपको बताए थे, फिर से एक बार देख लेते हैं। तो शिक्षित बेरोजगारी, औद्योगिक बेरोजगारी और तकनीकी बेरोजगारी, तो ये हो गए शहरी बेरोजगारी के प्रकार। यानी कि ओवरऑल हम देखें तो बेरोजगारी के दो प्रकार हैं, ग्रामीण बेरोजगारी और शहरी बेरोजगारी। ग्रामीण बेरोजगारी के दो प्रकार इस तरीके से हैं और शहरी बेरोजगारी के तीन प्रकार इस तरीके से हैं। क्लियर हुई बात? चलिए बढ़ते हैं आगे। <coughs> अब बात करें ग्रामीण बेरोजगारी की, तो ग्रामीण बेरोजगारी का जो पहला प्रकार है, ग्रामीण बेरोजगारी का पहला प्रकार क्या है, वो है आपका मौसमी बेरोजगारी। ठीक है, मौसमी बेरोजगारी कैसे? मौसम में परिवर्तन द्वारा उत्पन्न बेरोजगारी को मौसमी बेरोजगारी कहते हैं। अब आप सोचेंगे कि मौसम में परिवर्तन हो रहा है, भाई ठंड गर्मी बारिश वो तो आएगी ही, हमेशा आएगी, प्रकृति का नियम है, it's a rule of nature. लेकिन भाई उसमें मौसम में परिवर्तन होने की वजह से लोग बेरोजगार कैसे हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं। भारत एक कृषि प्रधान देश है, भारत की अर्थव्यवस्था कृषि पर निर्भर है और कृषि किस पर निर्भर है? कृषि निर्भर है मौसम पर। जैसा मौसम होगा वैसी कृषि होगी। ठीक है, जब जिस सीजन में जो फसल उगाई जाती है तब उसको क्या कहते हैं? मौसमी फसल कहते हैं, मौसमी कृषि कहते हैं। अब अगर कृषि का सीजन निकल गया, मान लो कि अभी वर्तमान में जिस फसल को बोया जाना हो वो फसल बो दी गई, अब भाई जब तक फसल कटेगी नहीं, उग के तैयार नहीं होगी, वो कटेगी नहीं, तब तक का समय कैसा रहा? खाली रहा। ठीक है, तो उस समय व्यक्ति क्या करे? उसके पास काम नहीं, डिपेंड वो कृषि पे ही है। ठीक है, <coughs> तो क्या है ये? मौसमी बेरोजगारी है। ठीक है, आई बात समझ में? तो मौसम में परिवर्तन द्वारा उत्पन्न बेरोजगारी को मौसमी बेरोजगारी कहते हैं। खेती के मौसम में काम मिलना, कब? खेती के मौसम में काम मिलना और खेती के मौसम ना होने के कारण काम ना मिलने की स्थिति को क्या कहा जाता है? मौसमी बेरोजगारी माना जाता है। यानी कि जब खेती का सीजन रहे तब काम मिल रहा है, जब खेती का सीजन ना रहे तब काम नहीं मिल रहा, तो उस स्थिति को क्या कहेंगे? मौसमी बेरोजगारी कहेंगे। क्लियर हुई बात? चलिए अब देखें <coughs> तो मौसमी बेरोजगारी जो है मुख्य रूप से इस प्रकार की बेरोजगारी कृषि क्षेत्र में पाई जाती है और भारत की कृषि मानसून पर निर्भर है, बिल्कुल, जो हमेशा परिवर्तित रूप में रहती है। मानसून पर किस तरीके से निर्भर है और मानसून के जरिए खेती अच्छी कैसे हो सकती है और खेती खराब कैसे हो सकती है, यानी कि जब जितनी आवश्यकता है फसल के लिए उतनी बारिश हो तो बहुत अच्छी बात है, सोने पर सुहागा है। लेकिन जब अगर आवश्यकता से कम बारिश हो तो क्या स्थिति उत्पन्न होगी? सूखा की स्थिति उत्पन्न होगी, यानी कि फसल को जितनी मात्रा में पानी की आवश्यकता थी उतना पानी ऊपर से बरसा ही नहीं, तो कैसी स्थिति होगी? सूखा की स्थिति उत्पन्न होगी। दूसरी बात बात करें <coughs> दूसरी बात हम ये करें कि आवश्यकता से अधिक बारिश हो जाएगी तो बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। जब बाढ़ की स्थिति उत्पन्न होगी तो फसल तब भी बर्बाद होनी है, ठीक है। तो जब मानसून पर भारत की कृषि जो है निर्भर है और मानसून अगर ठीक तरीके से नहीं होता, यानी कि बारिश ठीक तरीके से नहीं होती है, तो मौसमी बेरोजगारी तो पनपनी ही है। एक ये कारण भी है कि अगर <coughs> बारिश अच्छी नहीं होती है, पर्याप्त नहीं होती है या आवश्यकता से कम या आवश्यकता से अधिक होती है तो खेती को नुकसान होता है। तो बेरोजगारी एक तो यहाँ बनी और दूसरी कारण ये भी है कि अगर सबको सही भी चल रहा है पर खेती में मौसमी बेरोजगारी हमेशा बनी ही रहती है, क्योंकि जिस मौसम में खेती होनी है उसी मौसम में होगी और बाकी का टाइम जो है एकदम फ्री, ठीक है। तो क्या है, व्यक्ति के पास बेरोजगारी है, काम नहीं है। क्लियर <coughs> हुई ये बात कि मौसमी बेरोजगारी क्या होती है। उसके बाद देखें कि भारतीय कृषि एक मौसमी व्यवसाय है। भारत की जो कृषि एक मौसमी व्यवसाय किस तरीके से, यानी कि जब मौसम आएगा, जब सीजन आएगा तब व्यवसाय चल जाएगा, नहीं है मौसम तो कुछ नहीं चलेगा, ठीक है। तो चूंकि कृषि कार्य जो है विभिन्न चरणों में बटा होता है, यानी कि बारिश के मौसम में जो फसल उगाई जानी है उसको बारिश के मौसम में रोप दिया, यानी कि बो दिया गया, और जब तक वो फसल तैयार नहीं होती उसके बीच का जो समय रहेगा वो खाली समय रहेगा, जब तक कि फसल की कटाई नहीं हो जाती। बारिश की फसल की कटाई का जब समय आएगा तब लोगों को रोजगार मिलेगा, कटाई के बाद फिर से रोजगार नहीं मिलेगा। जब अगली फसल बोई जाएगी तो उसके बाद उस, उस समय उसे रोजगार मिलेगा, फिर उसके बाद नहीं मिलेगा। तो आई बात समझ में कि किस तरीके से भारत की कृषि या कृषि व्यवस्था किसी भी देश की हो विभिन्न चरणों में बटी रहती है कि जब जब कृषि के लिए काम के लिए मजदूरों की आवश्यकता होगी तब उन्हें रोजगार दिया जाएगा, अन्यथा नहीं मिलेगा, ठीक है। तो <clears throat> आगे देखें कि कृषि के प्रत्येक चरण के पश्चात कृषक मजदूर बेकार बैठ जाते हैं, क्योंकि गांव में इस समय अवधि के लिए कृषकों के पास अन्य वैकल्पिक काम की कमी पाई जाती है। यानी कि <clears throat> कृषि के अलावा दूसरे ऑप्शन गांव में व्यक्तियों के पास करने के लिए नहीं है कि दूसरे ऑप्शन हो कुछ काम करने के उनके पास, तो जब उनके पास विकल्प उपलब्ध नहीं रहेंगे तो बेरोजगारी की स्थिति उत्पन्न होगी और ऐसी परिस्थिति में ही मौसमी बेरोजगारी का जन्म होता है। क्लियर हुई ये बात? चलिए तो बढ़े आगे।
उसके बाद हम देखें छिपी हुई बेरोजगारी या प्रच्छन्न बेरोजगारी के बारे में जाने, जो कि ग्रामीण बेरोजगारी का दूसरा प्रकार है। तो प्रच्छन्न बेरोजगारी के अंतर्गत क्या होता है? लोग नियोजित प्रतीत होते हैं, यानी कि ऐसा लगता है कि लोगों को काम पर रखा गया है, लोगों को नौकरी दी गई है, लोगों को रोजगार मिल रहा है, उनके पास भूखंड होता है जहां उन्हें काम मिलता है। और ऐसा किस क्षेत्र में होता है? कृषिगत काम में लगे परिजनों के साथ ऐसा होता है। यानी कि दिखने में ऐसा लगे कि व्यक्ति काम में लगे हुए हैं, पर उनकी जितनी मेहनत लग रही है उनको उतना पैसा नहीं मिल पा रहा, क्योंकि जितने व्यक्तियों की आवश्यकता है उतने व्यक्तियों की आवश्यकता से अधिक व्यक्ति उस काम में लगे हुए हैं। तो इसको क्या कहा जाएगा? इसको कहा जाएगा प्रच्छन्न बेरोजगारी या छिपी हुई बेरोजगारी कहा जाएगा। और इसकी उत्पादकता यानी कि प्रच्छन्न बेरोजगारी की सीमांत उत्पादकता कितनी होती है? प्रच्छन्न बेरोजगारी की सीमांत उत्पादकता जो है जीरो होती है। इससे क्या मतलब है? सीमांत उत्पादकता शून्य होना, इससे क्या मतलब है? इससे ये मतलब निकल के आता है <coughs> कि जितना काम है काम उतना ही है और प्रोडक्शन भी उतना ही होगा। यानी कि एक व्यक्ति का खेत है, ठीक है, उस व्यक्ति के परिवार में चार सदस्य हैं, चारों मिलके उस खेत में काम करते हैं। अब जितनी जगह है उतना ही अन्न उगेगा, उतनी ही फसल उगेगी। ऐसा तो नहीं होगा कि जैसे चार व्यक्ति जो है काम कर रहे हैं, चार व्यक्ति उस खेत में काम कर रहे हैं और जगह जितनी है उस खेत की, जित जितने एरिया में वो खेत है, अन्न उतना ही उगेगा, फसल उतनी ही उगेगी। अब भविष्य में मान लो उसके परिवार में छह सदस्य हो जाते हैं और छह सदस्य जो हैं उस खेत में काम करने लगे, तो क्या छह सदस्यों के बराबर जो है उनकी मेहनत के बराबर अन्न उगेगा? नहीं उगेगा, क्योंकि जमीन उतनी ही है, भूमि उतनी ही है, जगह उतनी ही है। तो चाहे उस खेत में चार व्यक्ति काम कर लें, चाहे छह व्यक्ति काम कर लें, चाहे दस व्यक्ति काम कर लें, लेकिन प्रोडक्शन उतना ही होगा, फसल उतनी ही उगेगी, उत्पादन उतना ही होगा। तो इससे क्या निकल के आता है कि कितने ही व्यक्ति काम कर लें अगर किसी एक काम को, लेकिन जितने व्यक्तियों की आवश्यकता है, अगर आवश्यकता से अधिक व्यक्ति काम कर रहे हैं तो उसका मतलब ये नहीं है कि प्रोडक्शन बढ़ेगा, उत्पादकता बढ़ेगी। यानी कि सीमांत उत्पादकता शून्य होती है। अतिरिक्त व्यक्तियों के काम करने से उत्पादन अतिरिक्त नहीं होगा। इसे ही क्या कहा जाएगा? सीमांत उत्पादकता शून्य होना। क्लियर हुई बात? चलो बढ़ते हैं आगे। <coughs> अब हम चलेंगे बेरोजगारी के दूसरे प्रकार की तरफ, जो कि है शहरी बेरोजगारी। शहरी बेरोजगारी में पहला प्रकार है आपके सामने शिक्षित बेरोजगारी का। अब शिक्षित बेरोजगारी क्या होती है? ठीक है, तो शिक्षा सुविधाओं का प्रसार तथा दोषपूर्ण शिक्षा पद्धति के कारण, शिक्षा सुविधाओं का प्रसार तथा दोषपूर्ण शिक्षा पद्धति के कारण शिक्षित बेरोजगारी की स्थिति उत्पन्न होने लगी है। दोषपूर्ण शिक्षा पद्धति यानी कि <coughs> दोषपूर्ण शिक्षा पद्धति यानी कि व्यवसायिक शिक्षा ना देना, ऐसी शिक्षा ना मिलना जिससे व्यक्तियों को काम मिले, रोजगार मिले। तो जब पढ़े लिखे लोगों को रोजगार नहीं मिलता है तो उसे क्या कहा जाता है? उसे ही शिक्षित बेरोजगार की संज्ञा दी जाती है। यानी कि जब व्यक्ति शिक्षित है तब भी उसके पास काम करने को काम नहीं है, तब उसे क्या कहा जाएगा? तब उसे शिक्षित बेरोजगार कहा जाएगा। आज मैट्रिक, स्नातक और स्नातकोत्तर डिग्रीधारी अनेक युवक युवतियां रोजगार पाने में असमर्थ हैं। यानी कि व्यक्ति पढ़ा लिखा है, जिस योग्यताधारी है, जो भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसके पास, उसके अनुसार उसे काम नहीं मिल रहा है, तो वो शिक्षित बेरोजगार का शिकार है। तो ये सारे युवक युवतियां जो शिक्षित हैं लेकिन रोजगार नहीं मिल रहा, तो वो किस श्रेणी में शामिल हैं? वो शिक्षित बेरोजगार की श्रेणी में शामिल हैं। बिहार में शिक्षित बेरोजगारों की संख्या जो है अधिक मात्रा में दिखाई देती है। तो शिक्षित बेरोजगारी क्या होती है, इसका कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब बढ़े हम शहरी बेरोजगारी के दूसरे प्रकार की तरफ। दूसरा प्रकार है आपके सामने औद्योगिक बेरोजगारी। औद्योगिक बेरोजगारी क्या होती है, चलिए जानते हैं इसको भी। तो वर्तमान दौर जो है औद्योगिक विकास का दौर है। अब आप बोलेंगे कि वर्तमान दौर औद्योगिक विकास का दौर है, तब भी लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा, तब भी क्यों नहीं मिल रहा, तब कैसे औद्योगिक बेरोजगारी नजर आई? भाई पहली लाइन आपको देखने में मिल रही है कि आज का दौर औद्योगिक विकास का दौर है, <coughs> तब भी औद्योगिक बेरोजगारी है। कैसे है इसको जान लेते हैं कि औद्योगिक प्रसार का ढांचा आधुनिक तकनीक पर आधारित होने के कारण मानव श्रम शक्ति का उपयोग कम होता है और औद्योगिक बेरोजगारी पनपती है। यानी कि उद्योगों में क्या होता है, मशीनें होती हैं। मशीन जो है, एक मशीन सौ व्यक्तियों के बराबर काम कर पाई। कोई मशीन अगर सौ व्यक्तियों के बराबर काम कर पा रही है तो कितने व्यक्तियों का रोजगार छिन रहा है? सौ व्यक्तियों का। ठीक है, तो औद्योगिकीकरण के फलस्वरूप बेरोजगारी किस तरीके से पनप रही है, ये बात आपको समझ में आई कि वर्तमान दौर भले ही औद्योगिक विकास का दौर है, लेकिन वही औद्योगिक विकास का दौर जो है वो लोगों को रोजगार देने में समर्थ नहीं है, क्योंकि लोगों का काम कौन कर रहा है? लोगों का काम मशीन कर रही है। प्रायः ग्रामीण क्षेत्रों से श्रम शक्ति रोजगार प्राप्ति हेतु शहर की ओर आते हैं, बिल्कुल आते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों से लोग जो है, क्योंकि ग्राम गांव में कृषि के अलावा दूसरा विकल्प नहीं होता रोजगार का। अब उन्हें लगता है कि शहर की तरफ हम जाएंगे तो शहर में क्या होगा, हमें रोजगार के नए साधन मिलेंगे। तो गांव से जो श्रम शक्ति है, यानी कि गांव की जनसंख्या रोजगार के लिए शहर की ओर आते हैं, परंतु उन्हें रोजगार नहीं मिल पाता। क्यों नहीं मिल पाता? क्योंकि भाई उनका काम उद्योगों में लगी मशीनें कर रही हैं। ठीक है, साथ ही उद्योगों में <coughs> कार्यरत श्रमिकों की छटनी भी बढ़ती मशीनीकृत व्यवस्था में तेजी से जारी है। यानी कि जो व्यक्ति मशीनी काम नहीं कर पाते, टेक्निकल काम नहीं कर पाते, उनको जो है उद्योग से, उस इंडस्ट्री से, उस कारखाने से निकाल दिया जाता है, जिससे औद्योगिक बेरोजगारों की संख्या जो है शहरी क्षेत्रों में बढ़ रही है। तो किस तरीके से औद्योगिक बेरोजगारी शहरी बेरोजगारी का एक कारण है, यानी कि उद्योग जो है शहरी बेरोजगारी का एक महत्वपूर्ण कारण है। ठीक है, चलो दो प्रकार हो गए। तीसरा प्रकार देखें शहरी बेरोजगारी का, तो वो है आपके सामने तकनीकी बेरोजगारी। अब तकनीकी बेरोजगारी किस तरीके से है, तो वर्तमान समय में तकनीकी परिवर्तन के फलस्वरूप इस तरह की बेरोजगारी शहरी क्षेत्रों में पाई जाती है। आधुनिक युग में नए नए तकनीक के कारण पूर्व में कार्यरत कर्मियों की छटाई कर दी जाती है। जैसे कपड़ा मिलों ने बड़ी संख्या में हैंडलूम बुनकरों को बेकार बना दिया है। कैसे? यानी कि जो व्यक्ति टेक्नोलॉजी से परिचित नहीं है वो आज के युग में रोजगार पाने में असमर्थ है, यानी कि उनको रोजगार नहीं दिया जाता। यहाँ पे बात करी जा रही है हैंडलूम बुनकर। यहाँ पे आपको एक इमेज भी दिख रही है साइड में। यहाँ पे <coughs> एक बुनकर है, बुनकर उस व्यक्ति को कहते हैं जो हाथ से कपड़े बनाते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको एक देशी मशीन नजर आ रही है, अपन इसको नाम देंगे देशी मशीन। देशी मशीन किस तरीके से, यहाँ पे आपको एक लकड़ी की एक मशीन दिख रही है जिसके जरिए एक व्यक्ति कपड़ा बना रहा है, ठीक है। हाथ से कपड़े की कताई करी जा रही है, कपड़ा बुना जा रहा है। अब इसको क्या कहते हैं, इसी को कहते हैं हैंडलूम या हथकरघा कहते हैं, यानी कि हाथ से चरखा चलाकर कपड़ा बनाना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बात हो रही है कि <coughs> कपड़ा मिलों ने बड़ी संख्या में हैंडलूम बुनकरों को बेकार बना दी है। वर्तमान में कपड़ा मिल खुल गई है जिसमें मशीनों के जरिए, बड़ी-बड़ी मशीनों के जरिए फटाफट मिनटों में कपड़ा बनाया जाता है। तो जो हाथ से कपड़ा बनाएंगे उसमें टाइम लगेगा, ठीक है। तो इनका जो है रोजगार छिनता जा रहा है, किसके जरिए? बड़ी-बड़ी कपड़ा मिलों के जरिए। अब बिहार का भागलपुर, बिहार की बात करें तो बिहार का भागलपुर, गया, ये सब जिले जो हैं, इन जिलों में मशीनी, मशीनी उत्पादन के कारण, <coughs> मशीनी उत्पादन क्रिया के कारण जो परंपरागत हैंडलूम है, यानी कि इस तरीके के जो व्यवसाय हैं, हैंडलूम उद्योग है, हथकरघा उद्योग जो है, उसमें लगे लोगों में तकनीकी बेरोजगारी फैली है, ठीक है। क्लियर हुई बात कि किस तरीके से तकनीकी बेरोजगारी जो है विद्यमान है। चलिए तो बढ़े आगे। <coughs> अब तकनीकी बेरोजगारी के अंतर्गत ये भी देखा गया है कि एक ओर तकनीकी कुशलता प्राप्त लोगों के बीच बेरोजगारी है तो दूसरी ओर आर्थिक समृद्धि के लिए आवश्यक तकनीकी कौशल की भी कमी है। यानी कि एक तरफ जो है मशीन काम कर रही है टेक्नोलॉजी के कारण, तो दूसरी तरफ दूसरी तरफ जो है आवश्यक तकनीकी कौशल की भी कमी है। यानी कि जो व्यक्ति टेक्निकली काम कर सकते हैं, ठीक है, तो उनकी जगह किसने ले ली, मशीन ने ले ली। और दूसरी तरफ जिस तरीके के टेक्निकल लोगों की ज़रूरत है उनकी भी कमी देखी जा रही है। तो दोनों तरफ से आर्थिक विकास जो है अवरुद्ध हो चुका है, यानी कि दोनों तरीके से आर्थिक विकास हमारे देश में नज़र नहीं आ रहा, जिसके ज़रिए जो है बेरोजगारी पनप रही है। तो क्या देखा हमने, शहरी बेरोजगारी के तीन प्रकार देखे। कौन कौन से प्रकार देखे? औद्योगिक बेरोजगारी, शिक्षित बेरोजगारी और तकनीकी बेरोजगारी। और ग्रामीण बेरोजगारी के दो प्रकार कौन से देखे? ग्रामीण बेरोजगारी के मौसमी बेरोजगारी और प्रच्छन्न या छिपी बेरोजगारी के प्रकार देखे। तो तकनीकी बेरोजगारी के बारे में फटाफट से आप इतनी इंफॉर्मेशन नोट कर लें। तो चलिए आगे देखते हैं, तकनीकी बेरोजगारी के बाद हम जानेंगे कि बेरोजगारी का जन्म कैसे हुआ, यानी कि बेरोजगारी या बेकारी कैसे पनपती है किसी भी क्षेत्र विशेष में। तो सबसे पहला जो बहुत ही महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट फैक्टर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रीजन जो है वो है अत्यधिक जनसंख्या। जनसंख्या के मामले में आप सभी को पता होगा कि भारत विश्व में प्रथम स्थान पर है जनसंख्या के मामले में, यानी कि भारत की जनसंख्या विश्व के सारे देशों की जनसंख्या में सर्वाधिक जनसंख्या है। भारत विश्व का सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश है। अब जनसंख्या ज्यादा होगी किसी भी देश में, वहां श्रम शक्ति ज्यादा होगी, ठीक है, जनसंख्या ज्यादा है तो काम करने वाले लोग भी ज्यादा हैं, लेकिन रिसोर्सेस कम है, संसाधन कम है। जनसंख्या भले ही बढ़ जाए, पर क्या जनसंख्या बढ़ने के साथ साथ संसाधन बढ़ते जाएंगे? आप बताएं, क्या पेड़ पौधे बढ़ते जाएंगे जनसंख्या बढ़ने के साथ साथ? जनसंख्या बढ़ने के साथ साथ पेड़ पौधे घटते जाएंगे, क्योंकि रहने के लिए लोगों को जगह की जरूरत है। <coughs> क्या जनसंख्या बढ़ने के साथ साथ पृथ्वी पे पानी बढ़ जाएगा? बिल्कुल नहीं बढ़ेगा। क्या जनसंख्या बढ़ने के साथ साथ ऊर्जा के संसाधन पृथ्वी पे बढ़ जाएंगे? बिल्कुल नहीं। जनसंख्या जैसे जैसे बढ़ेगी संसाधन वैसे वैसे कम होते जाएंगे। क्लियर हुई बात? तो अत्यधिक जनसंख्या जो है सबसे बड़ा कारण है। क्यों? क्योंकि भारत की जनसंख्या जो है तीव्र गति से बढ़ती हुई है, वर्तमान में 140 करोड़ संख्या को पार कर चुकी है। बढ़ती हुई जनसंख्या के कारण विभिन्न प्रकार की बेरोजगारी या बेकारी का जन्म हो रहा है और जनसंख्या बढ़ने के कारण दोनों क्षेत्रों में, चाहे वो ग्रामीण क्षेत्र हो चाहे वो शहरी क्षेत्र हो, यानी कि गांव और शहरों में दोनों जगह जो है बेकारी या बेरोजगारी तेजी से बढ़ रही है, जिसे संवाद में हम ग्रामीण बेरोजगारी और शहरी बेरोजगारी कहते हैं। क्या कहा जाता है? ग्रामीण बेरोजगारी और शहरी बेरोजगारी कहा जाता है। क्लियर हुई इतनी बात? चलिए, तो पहला इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या था? क्या था एक इंपॉर्टेंट फैक्टर या बहुत ही इंपॉर्टेंट रीजन क्या था? और सबसे बड़ा कारण क्या है? अत्यधिक जनसंख्या के कारण जो है बेरोजगारी का जन्म हो रहा है। दूसरा रीजन देखें, दूसरा कारण देखें तो अशिक्षा, यानी कि अशिक्षा के कारण या शिक्षा में कमी के कारण बेरोजगारी का जन्म कैसे होता है, आइए देखते हैं। तो वर्तमान भारतीय आबादी का आज भी 25%, 2023 की वर्तमान आंकड़ों की बात करें तो 100% में से लगभग 25% यानी कि 25% जनसंख्या जो है अशिक्षित है, यानी कि शिक्षित नहीं है, जिसमें बिहार सबसे नीचे पायदान पर है, जहां पे बिहार राज्य में अशिक्षितों की संख्या कितनी है? Thirty one point, thirty seven point, thirty seven point one eight percent है। क्लियर हुई बात? अब अशिक्षा के कारण भी बेकारी की दर में वृद्धि देखी जाती है। विशेषता किसमें? विशेषता देखा जाता है ऐसा महिलाओं में शिक्षा की कमी के कारण महिला बेरोजगारों की संख्या अधिक है, क्योंकि महिलाओं की शिक्षा पर विशेष ध्यान नहीं दिया जाता, कहा जाता है कि उन्हें शिक्षा की क्या जरूरत है, ठीक है। घर का काम देखें तो उनमें बेरोजगारी का मुख्य कारण क्या है? महिलाओं में अशिक्षा है। ग्रामीण महिलाओं की श्रम शक्ति को नियोजित रोजगार नहीं मिल पाता क्योंकि वो शिक्षित नहीं है, लेकिन जनसंख्या में तो शामिल है <coughs> और वे अनियोजित रूप से कम मजदूरी पर काम करने को तैयार होती हैं। नियोजन होना मतलब कि एक बेहतर रोजगार मिलना, नियमित रोजगार मिलना, जिसके जरिए आपके पास एक निश्चित मात्रा में पैसा है। अब जब व्यक्ति शिक्षित नहीं है तो उसे अनियोजित रोजगार मिलेगा, यानी कि कम मजदूरी पे काम मिलेगा और उस काम का कोई वो भी नहीं रहेगा कि ये परमानेंट काम है, अनिश्चितकालीन काम, और पैसा भी जितना चाहिए उतना नहीं मिलेगा। तो कितनी भी मजदूरी पे जो है अनियोजित रूप से महिलाएं शिक्षा की कमी के कारण काम करने पे मजबूर हो जाती हैं, ठीक है। अनियोजित रूप में <coughs> पाए गए रोजगार में जो है क्या होती है, अनिश्चितता होती है, यानी कि किसी भी समय उन्हें काम से निकाला जा सकता है, ठीक है। तो अशिक्षा किस तरीके से बेरोजगारी को बढ़ाती है, ये बात आपकी समझ में आई होगी। तीसरा कारण अब हम देखें कि कृषि का पिछड़ापन, कृषि का पिछड़ापन किस तरीके से बेरोजगारी बढ़ाता है, इसको जान लेते हैं। तो भारत कृषि प्रधान देश होने के बावजूद यहाँ की कृषि पिछड़ी हुई है। भारत की सड़सठ प्रतिशत जनसंख्या, कितने प्रतिशत जनसंख्या?
67 परसेंट पॉपुलेशन यानी कि सड़सठ प्रतिशत जनसंख्या जो है कृषि पर निर्भर है, इसलिए भारत को कृषि प्रधान देश कहा जाता है। लेकिन लेकिन कृषि प्रधान देश होने के बावजूद यहाँ की कृषि जो है पिछड़ी हुई है, जिसका मुख्य कारण क्या है? कृषि का मानसून पर आधारित होना। हर साल क्या बारिश अच्छी होगी? जरूरी तो नहीं भाई, प्रकृति की देन है, जैसा प्रकृति का रूल चलेगा वैसे ही होगा, यानी कि जो प्रकृति चाहेगी वैसा ही काम होगा। जरूरी नहीं कि पर्याप्त मात्रा में बारिश हो ही। अगर आवश्यकता से कम बारिश होती है तो सूखा की स्थिति बनती है, अगर आवश्यकता से अधिक बारिश होती है तो क्या होता है, बाढ़ की स्थिति उत्पन्न होती है। ये दोनों ही स्थितियां क्या है, ये दोनों ही स्थितियां जो हैं कृषि में पिछड़ेपन का कारण बनती हैं, फसल को नष्ट करने का कारण बनती हैं। तो कहीं सूखा और कहीं बाढ़ का प्रकोप जो है हमेशा बना रहता है और बिहार इसका ज्वलंत उदाहरण है। किस तरीके से? क्योंकि उत्तरी बिहार में बाढ़, उत्तरी बिहार में बाढ़ किस नदी के कारण? कोसी नदी के कारण। और दक्षिणी बिहार को अक्सर सूखा की स्थिति का सामना करना पड़ता है। अब बिहार के उत्तरी भाग में बाढ़ से फसल बर्बाद हो रही है, बिहार के दक्षिणी भाग में यानी कि निचले भाग में सूखा की स्थिति उत्पन्न है। तो दोनों स्थिति में क्या है, बिहार जो है कृषि क्षेत्र में पिछड़ा राज्य बन जाएगा। क्लियर हुई ये बात? <coughs> तो इस वर्ष कोसी की बाढ़ का तांडव इसका ज्वलंत उदाहरण है। ठीक है, क्लियर हुआ कि कृषि का पिछड़ापन जो है किस तरीके से आ, बेरोजगारी को जन्म देता है। साथ ही साथ खेती को सिंचित करने के कृत्रिम साधन जैसे कि क्या क्या, किन किन माध्यम से खेती में सिंचाई हो सकती है, नहर के माध्यम से, नलकूप के माध्यम से, कुआं और तालाब, ये सब भी परंपरागत रूप में विद्यमान हैं जो कृषि विकास को धीमा करते हैं। यानी कि कृषि के आधुनिक साधन मौजूद नहीं है, सिंचाई के आधुनिक साधन मौजूद नहीं है, सिंचाई में आधुनिक तकनीक का उपयोग एवं उसका विकास नहीं हो पाया, जिसके कारण कृषि पिछड़ी हुई है। कृषि में अभी भी पुराने यंत्रों व मशीनों का प्रयोग हो रहा है, जिसके कारण भारतीय कृषि में व्यापक रूप से बेकारी पनप रही है। यानी कि अच्छे <coughs> संसाधन, वैज्ञानिक तकनीक से खेती करी जाए तो कृषि में भी रोजगार की अपार संभावनाएं देखने को मिल सकती हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हमने देखा कि किन-किन कारणों से भारतीय कृषि जो है पिछड़ी हुई है, यानी कि भारत की अर्थव्यवस्था कृषि प्रधान होने के बावजूद भी कृषि का क्षेत्र संसाधनों की कमी के कारण पिछड़ा हुआ है। क्लियर हुई बात? चलो <coughs> अब देखें हम अगला कारण कि कृषि पर जनसंख्या का अत्यधिक बोझ। किस तरीके से मैंने आपको बताया था कि भारत की कितनी प्रतिशत जनसंख्या, सड़सठ प्रतिशत जनसंख्या जो है कृषि क्षेत्र पर निर्भर है। तो भारत की जनसंख्या का आधे से अधिक आबादी कृषि पर निर्भर है, जिसके कारण भारतीय जनसंख्या का जीविकोपार्जन का मुख्य पेशा क्या है? खेती है। अब खेती पर लोगों का अत्यधिक बोझ है, क्योंकि 50 प्रतिशत से जनसंख्या, 50 प्रतिशत से अधिक जनसंख्या यानी कि आधे से अधिक जनसंख्या, लगभग सड़सठ प्रतिशत जनसंख्या किस पर निर्भर है? खेती पर निर्भर है। तो खेती पर लोगों के अत्यधिक बोझ के कारण अन्य व्यवसाय, अन्य व्यवसाय जैसे कि उद्योग, व्यापार और सेवा क्षेत्र के अन्य क्षेत्रों पर भी जनसंख्या का बोझ काफी कम है। कृषि पर बोझ ज्यादा है और दूसरे क्षेत्रों पर कम है, जिसके कारण कृषि क्षेत्र में छिपी हुई बेरोजगारी देखने को मिलती है। यानी कि कृषि में आवश्यकता से अधिक व्यक्ति काम में लगे होते हैं और दूसरे जो अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में उन क्षेत्रों में काम नहीं करते, उनको रोजगार का साधन नहीं <coughs> बनाते हैं। इस कारण से क्या होता है? इस कारण से ये होता है कि कृषि पर जनसंख्या का बोझ बढ़ता ही जाता है, फलस्वरूप ग्रामीण बेरोजगारी बढ़ती है। क्योंकि ग्रामीण बेरोजगारी क्यों बढ़ रही है? क्योंकि ग्रामीण अर्थव्यवस्था का मुख्य साधन क्या है? ग्रामीण, ग्रामों में रोजगार का मुख्य साधन का है, क्या है? कृषि ही है। क्लियर हुई ये बात? चलो, औद्योगिकीकरण का अभाव। अगला कारण देखें कि बेकारी का जन्म किस कारण से होता है। तो औद्योगिकीकरण का अभाव यानी कि उद्योगों की कमी, अभाव से मतलब होता है कमी। ठीक है, क्लियर हुई ये बात? तो भारत कृषि प्रधान देश होने के कारण उद्योगों का विस्तार अन्य विकसित देशों की तुलना में काफी कम है, क्योंकि भारत कृषि प्रधान देश है, उद्योगों की प्रधानता नहीं है, लोग औद्योगिक क्षेत्र में रोजगार के अवसर नहीं खोजते हैं। तो इस वजह से क्या है, इस वजह से जो है विकसित देशों की तुलना में भारत में उद्योगों का विस्तार कम हुआ है, जिसके कारण उद्योगों का व्यापक विस्तार नहीं हो पाया। दूसरी ओर, दूसरी ओर बात करें तो ऊर्जा और संसाधनों की कमी, ऊर्जा और संसाधनों की कमी जो है इसके विकास की गति को धीमा बनाए हुए हैं। यानी कि ऊर्जा संसाधन <coughs> ऊर्जा नहीं है, बाकी के अन्य संसाधन उपलब्ध नहीं है, तो उद्योगों का विकास जो है धीमा है, उद्योगों की विकास की गति धीमी है, जो कि किसका कारण है? बेरोजगारी का कारण है। शिक्षित व प्रशिक्षित आबादी उद्योग क्षेत्र में रोजगार चाहती है, जहां रोजगार की कमी है, दूसरी ओर दूसरी मशीनीकृत उद्योगों में छटनी भी औद्योगिक क्षेत्र में बेरोजगारी को जन्म देती है। यानी कि शिक्षित और प्रशिक्षित आबादी क्या चाहती है कि हम उद्योगों में काम करें, लेकिन वहां पर रोजगार की कमी है, क्योंकि वहां कौन काम कर रहा है, वहां मशीनें काम कर रही हैं। साथ ही साथ मशीनीकृत उद्योगों में छटनी भी औद्योगिक क्षेत्र में बेरोजगारी को जन्म देती है। यानी कि जो व्यक्ति मशीनों से बहुत अच्छे से परिचित नहीं है, टेक्नोलॉजी का उपयोग करके काम अच्छे से नहीं कर पाते हैं, उनको काम से निकाल दिया जाता है। तो दोनों तरीके से क्या हो रहा है, दोनों तरीके से बेरोजगारी की स्थिति उत्पन्न हो रही है। ठीक है, चलो बढ़े आगे। <coughs> बिहार क्षेत्र की हम बात करें, ठीक है, तो बिहार क्षेत्र में विगत दशकों में जिस किसी भी उद्योग का विकास हुआ, अब वो कहाँ है? अब वो झारखंड में है। क्यों है? क्योंकि 15 नवंबर 2000 को झारखंड और बिहार दो अलग-अलग राज्य बना दिए गए थे। 15 नवंबर 2000 के पहले क्या था, यानी कि 14 नवंबर 2000 तक क्या था, बिहार और झारखंड दोनों एक राज्य थे। अब 15 नवंबर 2000 को जैसे ही बिहार और झारखंड का विभाजन किया गया तो दोनों राज्य अलग-अलग हो गए और जितने भी इंडस्ट्रीज थी, उद्योग धंधे थे, वो किसके हिस्से में चले गए, वो झारखंड के हिस्से में चले गए, झारखंड के क्षेत्र के अंतर्गत आने लगे। तो उससे क्या होता है, उससे क्या होता है कि बिहार राज्य में उद्योगों की कमी और बिहार राज्य में बेरोजगारी में बढ़ोतरी। ठीक है, तो 15 नवंबर 2000 में अविभाजित बिहार से झारखंड राज्य के गठन से राज्य के औद्योगिक क्षेत्र में कमी आई, क्योंकि सर्वाधिक औद्योगिक नगर जैसे कि जमशेदपुर का नाम आपने सुना होगा, बोकारो, रांची, धनबाद, ये सब कहाँ चले गए? ये सब जो औद्योगिक नगरियाँ थीं, औद्योगिक शहर थे, वो सब कहाँ चले गए? वो सब झारखंड राज्य में चले गए। यहाँ कृषि आधारित उद्योगों का विकास भी नहीं हो पाया। कहाँ? बिहार में। क्यों नहीं हो पाया कृषि आधारित उद्योगों का विकास? भारत, बिहार की अर्थव्यवस्था भी कृषि प्रधान है, लेकिन लोगों का रुझान जो है उद्योगों की तरफ नहीं गया और कृषि आधारित उद्योगों की तरफ नहीं गया कि कृषि आधारित उद्योग ही अगर चालू किए जाएं तो रोजगार की समस्या काफी हद तक जो है, यानी कि बेरोजगारी की समस्या जो है काफी हद तक सुलझाई जा सकती है। उसके बाद देखें कि इस कारण बिहार में कृषि आधारित उद्योगों की कमी जो है वो किसको जन्म दिए हुए है, किसको बनाए हुए है, बेकारी या बेरोजगारी को बनाए हुए है। तो किस तरीके से औद्योगिकीकरण के अभाव के कारण, यानी कि उद्योगों की कमी के कारण जो है बिहार में बेरोजगारी बनी हुई है। क्लियर हुई इतनी बात? चलो <clears throat> अब हम देखें अगला कारण, पूंजी का अभाव, यानी कि किस तरीके से कैपिटल की कमी बेरोजगारी को बनाए हुए है। भारत में प्रति व्यक्ति आय के निम्न स्तर के कारण, यानी कि भारत के लोगों की आय जो है पर कैपिटा इनकम या <coughs> प्रति व्यक्ति आय जिसे कहा जाता है वही कम है। जब व्यक्ति के पास पैसा ही कम आ रहा है, वो अपना रोटी कपड़ा मकान यानी कि बुनियादी आवश्यकताओं की जो पूर्ति है बहुत ही मुश्किल से कर पा रहा है, तब वो व्यक्ति बचत कैसे कर पाएगा भाई? पूंजी का निर्माण कैसे होता है? पूंजी का निर्माण बचत के माध्यम से होता है। बचत कैसे होगी? जब भाई अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करने के बाद पैसा बचेगा तब व्यक्ति बचत कर पाएगा ना। लेकिन भारत में प्रति व्यक्ति आय ही कम है, यानी कि पर कैपिटा इनकम ही कम है, तो बचत का सवाल ही नहीं उठता। बचत नहीं तो पूंजी नहीं, पूंजी नहीं तो पूंजी का अभाव, यानी कि पूंजी की कमी। तो भारत में प्रति व्यक्ति आय के निम्न स्तर के कारण पूंजी की निर्माण दर भी काफी कम है, जिसके कारण कृषि तथा अन्य उद्योगों में वांछित पूंजी का निवेश नहीं किया जा रहा है, जिसके कारण प्रत्येक स्तर पर बेकारी देश एवं राज्य में फैल रही है। ठीक है, क्लियर हुई बात कि किस तरीके से पूंजी की कमी के कारण जो है लोग एक तो खुद का रोजगार नहीं कर पा रहे, दूसरी चीज दूसरी चीजों में इन्वेस्ट नहीं कर पा रहे हैं और <coughs> आधुनिक उद्योग धंधे जो हैं पनप नहीं पा रहे। ठीक है, अब हम देखें अगला कारण, सातवां कारण क्या है, वो है प्रशिक्षित श्रम शक्ति का अभाव। प्रशिक्षित श्रम शक्ति की कमी है, यानी कि वेल ट्रेंड लोगों की कमी है। ठीक है, कैसे है? अशिक्षा और प्रशिक्षण के अभाव में, यानी कि शिक्षा की भी कमी और प्रशिक्षण की भी कमी, दोनों चीजों की कमी। प्रशिक्षण यानी कि ट्रेनिंग, लोगों को स्किल्ड बनाना, लोगों को नई नई चीजें सिखाना। तो अशिक्षा और प्रशिक्षण के अभाव में जो है भारतीय मजदूर आधुनिक मशीनों से रूबरू नहीं हो पाते हैं। भारतीय मजदूर जो हैं आधुनिक मशीनों से परिचित नहीं हो पाते हैं क्योंकि उनके पास शिक्षा नहीं है। शिक्षा तो ठीक है, साथ ही साथ उनको ट्रेनिंग नहीं दी जा रही, यानी कि प्रशिक्षण नहीं दिया जा रहा। क्लियर हुई बात? तो फलस्वरूप क्या होता है कि तकनीक आधारित रोजगार, जैसे कि अब तकनीक आधारित रोजगार कौन-कौन से हो सकते हैं, यानी कि वो रोजगार जिनमें टेक्निकली काम होता हो, टेक्नोलॉजी पे बेस्ड हो, तो जैसे कि कंप्यूटर का काम, प्रबंधन काम यानी कि मैनेजमेंट का काम, भारी मशीन आधारित कार्य क्षेत्र में भागीदारी नहीं कर पाते क्योंकि वो प्रशिक्षित नहीं है, शिक्षित नहीं है, उन्हें वो काम करना आता नहीं है, जिससे बेकारी का जन्म होता है। यानी कि आधुनिक युग में जो भी टेक्निकल काम है <coughs> उससे संबंधित लोगों को शिक्षा नहीं मिल रही, ट्रेनिंग नहीं मिल रही, तो वो व्यक्ति वो काम कर नहीं पाते। तो क्या होता है, ये होता है कि भारतीय मजदूर जो है, भारतीय मजदूर बेरोजगार रह जाते हैं। ठीक है, चलो अब बढ़े आगे। <coughs> अब हम जानेंगे क्या बेकारी समाप्त करने के अथवा रोजगार बढ़ाने के उपाय। अपना अगला पार्ट आता है क्या, अगला अगली बात अपन किस बारे में करने वाले हैं कि बेकारी को खत्म कैसे किया जा सकता है, बेरोजगारी को खत्म कैसे किया जा सकता है, यानी कि रोजगार कैसे बढ़ाया जा सकता है। तो जल्दी से आगे बढ़ने से पहले आप फटाफट से चेक कर लें कि आपने सेशन को लाइक किया है कि नहीं और अपने मित्रों तक इस सेशन को शेयर किया है कि नहीं। उसके बाद ही हम बेरोजगारी कैसे ख़त्म की जा सकती है उसके उपाय के बारे में आपको बताएंगे। तो फटाफट से आप चेक करें कि आपने सेशन को लाइक किया है या नहीं। लाइक नहीं किया है तो फटाफट से आप लाइक कर दें और शेयर कर दें। अब इसके बाद हम चलते हैं बेकारी समाप्त करने के उपाय पर। अब बेरोजगारी खत्म कैसे की जा सकती है, कारण तो अपन ने जान लिया। जब आप किसी चीज के कारण जान लेते हैं तो भाई <coughs> वही तो समाधान है। कारण आपके सामने है कि भाई ये समस्या है, कारण है ये समस्या इस कारण से उत्पन्न हुई, कारण ही खत्म कर दो, वही क्या होता है, वही आपकी समस्या का समाधान होता है। तो बेकारी समाप्त करने या रोजगार बढ़ाने के उपाय अपन देख रहे हैं। तो बेकारी जो कि पहले अपन थोड़ा सा इंट्रोडक्शन लिखेंगे, इंट्रोडक्शन देखेंगे, फिर देखेंगे कि कौन-कौन से प्रयास करे गए हैं या करना चाहिए। ठीक है, बेकारी या बेरोजगारी <coughs> जो भारत में एक विकट समस्या बनी हुई है, जिसके निराकरण या जिससे मुक्ति के लिए यानी कि जिससे समाधान के लिए देश एवं राज्य स्तर पर सरकारी और गैर सरकारी उपायों की आवश्यकता है। तो बेकारी की समस्या के निदान के लिए कौन-कौन से प्रयास किए जा सकते हैं? एक तो भाई सरकार प्रयास करे, यानी कि सरकारी प्रयास किए जाएं, दूसरी तरफ नॉन गवर्नमेंट प्रयास भी किए जाएं, <coughs> यानी कि गैर सरकारी प्रयास भी किए जाएं। अब जानते हैं कि गैर सरकारी और सरकारी प्रयास जो हैं बेरोजगारी को दूर करने के कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले जानते हैं सरकारी प्रयासों के बारे में। सरकारी प्रयास <coughs> देखें भाई, सरकार ने बेरोजगारी को दूर करने के लिए कौन-कौन से प्रयास करे हैं। तो बेकारी की समस्या के प्रति सरकार प्रारंभ से ही सक्रिय रही है। शुरू से ही जो है, शुरू से ही हमारे देश की सरकार जो है बेरोजगारी के प्रति सतर्क रही है कि हम कैसे उसको कम कर सकें। जानते हैं कुछ उदाहरणों के माध्यम से, कुछ योजनाओं के माध्यम से, जैसे कि चौथी पंचवर्षीय योजना। पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में आप सभी जानते होंगे। 1950 में एक योजना आयोग बनाया गया था और उस योजना आयोग ने तय किया था कि प्रत्येक वर्ष, प्रत्येक पांच वर्ष में जो है पंचवर्षीय योजनाओं को लाया जाएगा। यानी कि <coughs> उन्नीस सौ इक्यावन से ये योजना चालू करी थी, तो उन्नीस सौ इक्यावन से लेके अगले पांच साल तक के लिए एक एजेंडा तैयार किया गया था कि हमें देश में ये काम करना है। उस, उन पांच साल में वो काम खत्म करके अगले पांच सालों के लिए नई योजनाएं तैयार की जाएंगी। तो ऐसे कर करके चौथी पंचवर्षीय योजना की हम बात कर रहे हैं। तो चौथी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत कौन सी? चौथी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम, सरकारी प्रयास चल रहे हैं बेरोजगारी को दूर करने के, तो न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम, क्षेत्रीय विकास कार्यक्रम, काम के बदले अनाज कार्यक्रम तथा निश्चित रोजगार योजना इत्यादि जैसे महत्वपूर्ण योजनाएं चलाई गई थी। बेरोजगारी को कम करने के लिए कब चलाई गई थी? चौथी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत चलाई गई थी। क्लियर हुई ये बात? <coughs> अब बात करें हम छठवीं पंचवर्षीय योजना के बाद। <coughs> तो छठवीं पंचवर्षीय योजना में निर्धनता एवं रोजगार संबंधी यानी कि गरीबी को कम करने और रोजगार को बढ़ाने संबंधी विभिन्न कार्यक्रमों को मिलाकर कई कार्यक्रम चलाए गए थे। कैसे कैसे कार्यक्रम चलाए गए थे? पहली बात करें तो समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम चलाया गया, ग्रामीण भूमिहीन रोजगार कार्यक्रम चलाया गया, जवाहर रोजगार योजना चलाई गई। ऐसे कई कार्यक्रम जो है सरकारी प्रयासों के द्वारा चौथी और छठवीं पंचवर्षीय योजना के माध्यम से एक एजेंडा तैयार करके लोगों को रोजगार देने के लिए ये कार्यक्रम चलाए गए थे। आगे देखें और सरकारी प्रयासों के बारे में। <coughs> अब जब ये कार्यक्रम चलाए गए <coughs> तो उसका प्रभाव क्या देखने को मिलता है? तो जिसका सीधा प्रभाव बेकारी कम करने पर पड़ा। किस पर कम करने? बेकारी यानी कि बेरोजगारी कम करने पर पड़ा, जिसके फलस्वरूप देश में निर्धनता की मात्रा घटी, कुछ हद तक गरीबी भी कम हुई तथा रोजगार के नए नए अवसर भी लोगों को उपलब्ध हुए। क्लियर हुई बात? अब और देखें कि और कौन-कौन से कार्यक्रम थे, जैसे कि समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम जिसे IRDP कहा जाता है शॉर्ट फॉर्म में, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार कार्यक्रम NREP कहा जाता है, <coughs> ग्रामीण भूमिहीन रोजगार कार्यक्रम, ठीक है, जवाहर रोजगार कार्यक्रम चलाया गया। उसके बाद ग्रामीण युवा स्वरोजगार प्रशिक्षण योजना चलाई गई। उसके बाद ग्रामीण महिला एवं बाल विकास योजना भी चलाई गई। तो ये इस तरीके से कुछ कार्यक्रम चलाए गए। किसके लिए? बेरोजगारी कम करने के लिए। किसके द्वारा? सरकार के द्वारा। तो ये क्या हुए? बेरोजगारी को कम करने के सरकारी प्रयास हमने देखे। चलिए फटाफट से बढ़ते हैं आगे। <coughs> बेरोजगारी को कम करने के गैर सरकारी उपाय क्या-क्या हो सकते हैं, इनके बारे में आप जान लेते हैं। तो भारत में बेकारी के स्वरूप, भारत में बेकारी के स्वरूप और कारणों को देखते हुए इसका निराकरण केवल सरकारी प्रयासों से संभव नहीं है। यानी कि इतनी बड़ी जनसंख्या का उद्धार अकेले सरकार नहीं कर सकती कि इतनी बड़ी जनसंख्या को रोजगार जो है सरकार अकेले दे दे, ठीक है। <coughs> कुछ गैर सरकारी प्रयास भी आवश्यक हैं, साथ ही साथ लोगों को खुद के लेवल पर कुछ प्रयास करने पड़ेंगे। चलिए तो देखते हैं। तो इसे दूर करने के लिए सामुदायिक स्तर पर समूह बनाकर स्वरोजगार के अवसर उत्पन्न कर और गैर सरकारी संगठन, जिसे हम एनजीओ के नाम से जानते हैं, non government organisation, non governmental organisation और स्वयं सहायता समूह यानी कि सेल्फ हेल्प ग्रुप एसएचजी बनाकर इसका निराकरण किया जाना चाहिए। क्लियर हुई ये बात? तो स्वयं सहायता समूह क्या होते हैं? स्वयं सहायता समूह 15 से 20 महिलाओं का एक समूह होता है जो एक गांव में कुछ छोटा सा व्यवसाय या उद्योग प्रारंभ करती हैं और 15-20 महिलाएं जो हैं खुद का, खुद के घर का जो है खर्चा चलाती हैं, साथ ही साथ बचत के माध्यम से खुद की और अन्य लोगों की, अन्य कौन से लोग जो समूह में हैं उन लोगों की मदद करती हैं। तो कुछ इस तरीके के गैर सरकारी उपायों के माध्यम से भी भारत में बेरोजगारी को कम किया जा सकता है। चलो <coughs> तो बेरोजगारी कम करने के जो है <coughs> कुछ गैर सरकारी उपायों के बारे में और अच्छे से जान लेते हैं कि वर्तमान में गैर सरकारी उपायों में ग्रामीण स्तर पर बेकारी दूर करने के कई सरल और सुगम अपनाए उपाय अपनाए जा सकते हैं, जैसे कि कुटीर उद्योगों का विकास किया जाए। ठीक है, गांव में छोटे छोटे कुटीर उद्योग लगाया जाए। कुटीर उद्योग क्या है? छोटे छोटे उद्योग या कुटीर उद्योग ये वो उद्योग होते हैं जिनमें मशीनों का प्रयोग कम होता है। ठीक है, तो छोटे छोटे उद्योग जिनमें मशीनों का कम प्रयोग हो और कम पूंजी पर चलाए जाएं, यानी कि उनमें पूंजी भी ज्यादा ना लगती हो, उन्हें क्या कहते हैं? कुटीर उद्योग। यानी कि जिसमें पैसा भी कम लगे और मशीनों का कम प्रयोग हो, उसे क्या कहेंगे? ऐसे छोटे छोटे उद्योगों को क्या कहा जाएगा? ऐसे छोटे छोटे उद्योगों को कुटीर उद्योग कहा जाएगा। तो कुटीर उद्योगों का विकास किया जाए। <coughs> कृषि पर से अनावश्यक श्रमिकों का बोझ कम करके कुटीर उद्योगों में लगाया जाता है, यानी कि प्रच्छन्न बेरोजगारी जो कि कृषि क्षेत्र में देखी जाती है, यानी कि प्रच्छन्न बेरोजगारी में क्या होता है कि कृषि में आवश्यकता से अधिक व्यक्ति काम कर रहे हैं, यानी कि अनावश्यक रूप से जो व्यक्ति काम कर रहे हैं उनका बोझ कम करके, यानी कि उनको कुटीर उद्योग में लगाया जा सकता है। परिवार के सभी लोगों को काम उपलब्ध करवाकर बेकारी कम की जा सकती है। कैसे? कुटीर उद्योगों का विकास करके। ठीक है, चलो <clears throat> उसके बाद देखें स्वरोजगार। बेकारी बेरोजगारी दूर करने का दूसरा गैर सरकारी उपाय क्या है? वो है स्वरोजगार। ठीक है, स्वरोजगार, स्व मतलब खुद का, रोजगार मतलब काम, यानी कि व्यक्ति का खुद का कुछ रोजगार हो। ठीक है, तो भारत में व्यापक रूप में फैली बेकारी को दूर करने का सबसे प्रभावकारी उपाय है स्वरोजगार का निर्माण, यानी व्यक्ति का खुद का कुछ का रोज खुद का कुछ रोजगार हो। इसमें व्यक्ति क्या करेगा?
अपने स्तर से संसाधन जुटाएगा, रोजगार सृजित करता ही है। <coughs> यानी कि इसमें व्यक्ति क्या करता है, अपने स्तर पर संसाधनों को जुटाकर रोजगार सृजित करता ही है, यानी कि रोजगार का निर्माण करता है। साथ ही साथ स्वरोजगार को बढ़ावा देने हेतु सरकारी स्तर पर अनेक योजनाओं के द्वारा भी पूंजी एवं प्रशिक्षण की व्यवस्था की जा रही है। यानी कि स्वरोजगार में दो बातें करी जा रही हैं, या तो व्यक्ति खुद के संसाधन जुटा के खुद का रोजगार खोल लेता है, या फिर सरकार के द्वारा सरकार के द्वारा जो है योजनाओं के माध्यम से पूंजी और प्रशिक्षण की व्यवस्था भी करी जाती है, ताकि व्यक्ति उस पूंजी और प्रशिक्षण के माध्यम से खुद का रोजगार स्वयं बना पाए। क्लियर हुई ये बात कि स्वरोजगार क्या होता है, कैसे स्वरोजगार शुरू किया जा सकता है। आगे देखें <coughs> तो इस कारण इस कारण ग्रामीण बेरोजगारी और शहरी बेरोजगारी में तेजी से कमी की जा सकती है। कैसे? स्वरोजगार के माध्यम से। विशेषतः शिक्षित बेरोजगारों की संख्या में कमी करने हेतु स्वरोजगार काफी कारगर उपाय है। यानी कि शिक्षित बेरोजगार जो हैं, अगर वो खुद का कुछ बेरोजगार, खुद का कुछ रोजगार देखें, यानी कि स्वरोजगार को अपनाएं, तो शिक्षित बेरोजगारों की भी, शिक्षित बेरोजगारों को भी रोजगार में लगाया जा सकता है और शिक्षित बेरोजगारी को कम किया जा सकता है। ठीक है, चलो <coughs> अब हम देखें बेकारी के प्रभावों के बारे में देखें। ठीक है, तो अभी तक हमने क्या देखा था, बेकारी के कारण देखे थे। ठीक है, स्टार्टिंग से शुरू करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले बेकारी क्या है, बेकारी के प्रकार क्या है, उसके बाद देखा बेकारी का कारण, और उसके बाद हमने देखा कि बेकारी की समस्या को दूर कैसे किया जा सकता है। ठीक है, उसके सरकारी प्रयास देखें, गैर सरकारी प्रयास देखें। क्लियर हुई इतनी बात? अब <coughs> अब हम आखिरी में देखने वाले हैं बेकारी के प्रभाव, यानी कि बेकारी के कारण समाज में, यानी कि सामाजिक रूप से और आर्थिक रूप से क्या-क्या प्रभाव पड़ते हैं, उनके बारे में जान लेते हैं। चलिए <coughs> तो बेकारी के प्रभाव के अंतर्गत हम देखने वाले हैं कि बेकारी के कारण समाज में अनेक सामाजिक और आर्थिक विकृतियां फैलती हैं। किस तरीके से बेकारी के कारण समाज में अनेक सामाजिक और आर्थिक विकृतियां फैलती हैं, किस तरीके से फैलती हैं, सामाजिक प्रभाव क्या-क्या हो सकते हैं बेकारी के कारण, बेरोजगारी के कारण। <coughs> बेकारी का सीधा असर व्यक्ति के सामाजिक तथा आर्थिक स्तर पर पड़ता है, जिसे निम्न रूप से दर्शाया जा सकता है। सबसे पहले हम देखें बेरोजगारी के सामाजिक प्रभाव के बारे में देखें तो सामाजिक प्रभाव क्या हो सकता है। सामाजिक प्रभाव हो सकता है जैसे कि जनशक्ति संसाधन की बर्बादी। दूसरा है हीन भावना का जन्म होता है, यानी कि व्यक्ति के मन में कुछ ऐसी भावनाएं उत्पन्न हो जाती हैं, उसको लगता है कि हमारे साथ वाला दूसरा व्यक्ति काम कर रहा है लेकिन हम किसी काम के नहीं हैं। सामाजिक कुरीतियों का बढ़ना, यानी कि चोरी डकैती ये सब बढ़ जाती है, लोगों के पास रोजगार नहीं होगा तो व्यक्ति क्या करेगा, गलत रास्ते अपनाएगा पैसे कमाने के।
पलायन की प्रवृत्ति, पलायन यानी कि एक जगह से दूसरी जगह जाना रोजगार के लिए। तो जब <coughs> उसके क्षेत्र में रोजगार उपलब्ध नहीं होगा तो वो दूसरे क्षेत्र में जाएगा ही, तो उस स्थिति को क्या कहा जाएगा? पलायन की प्रवृत्ति का जन्म। तो फटाफट से बेकारी के इतने सामाजिक प्रभावों को आप नोट करें, फिर हम देखते हैं आगे। चलिए, तो बेरोजगारी के सामाजिक प्रभाव आपने इन शॉर्ट नोट कर लिए होंगे, अब इनको हम देखते हैं डिटेल में। चलिए, तो हम्म पहला प्रभाव जो कि हमने देखा था बेकारी का सामाजिक प्रभाव, वो ये था जनशक्ति संसाधन की बर्बादी। ठीक है, किस तरीके से होती है भाई जनशक्ति संसाधन की बर्बादी? जनशक्ति यानी कि आपकी और हमारी शक्ति, लोगों की शक्ति। अब लोगों के पास रोजगार नहीं होगा तो आप और हम फ्री बैठे हैं, ठीक है, कोई काम नहीं कर रहे, तो जो हमारी अंदर की पावर है, एनर्जी है, शक्ति है, बर्बाद ही हो रही, किसी काम में नहीं लग रही तो ठीक है। तो बेरोजगारी के कारण मानव शक्ति का दुरुपयोग हो रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे आप देखें कि परिवार के सभी व्यक्ति खेती में लगे हुए हैं, यह श्रम शक्ति की बर्बादी को दर्शाता है। कैसे? यानी कि एक परिवार के सभी व्यक्ति सिर्फ एक क्षेत्र में काम में लगे हुए हैं, दूसरी तरफ काम नहीं कर रहे हैं, जबकि उस एक क्षेत्र में इतने सारे व्यक्तियों की आवश्यकता नहीं है। दूसरे क्षेत्र में आवश्यकता है तो व्यक्ति दूसरे क्षेत्र में जाके काम करे, अपनी श्रम शक्ति को, अपनी जनशक्ति को बर्बाद होने से बचाए। जिस क्षेत्र में जितने व्यक्तियों की आवश्यकता है उतने ही व्यक्तियों को उस क्षेत्र में रोजगार में लगना चाहिए। अगर उतने ही व्यक्ति उस रोजगार में लगते हैं तो दूसरे क्षेत्र पर ध्यान देने से दूसरे क्षेत्र का भी विकास होगा, साथ ही साथ आपकी बेरोजगारी की समस्या का भी समाधान होगा। तो जनशक्ति संसाधन की बर्बादी जो कि एक बेकारी का सामाजिक प्रभाव है, इसके बारे में हमने जाना। अब हम देखें कि हीन भावना का जन्म होता है, इसके कारण, बेकारी के कारण हीन भावना का जन्म होता है। कैसे होता है? <coughs> बेरोजगार व्यक्ति रोजगार में लगे रहने वालों की तुलना में अपने को हीन भावना से देखना शुरू कर देते हैं। वो सोचते हैं कि भाई हमारा साथी, हमारे ही उम्र का व्यक्ति जो है अच्छे खासे पैसे कमा रहा है, उसके पास पैसे कमाने का जरिया है, रोजगार का साधन है, लेकिन हमारे पास ये चीज़ नहीं है। तो उसके मन में क्या होगा, खुद को लेके एक नेगेटिविटी क्रिएट होगी, एक हीन भावना जन्म लेगी। तो उसके फलस्वरूप क्या होता है, जब व्यक्ति के मन में किसी चीज के प्रति हीन भावना उत्पन्न हो जाए, किसी चीज को लेके नेगेटिविटी फैल जाए, तो क्या होगा कि फलस्वरूप उसका मनोवैज्ञानिक स्तर गिरता चला जाता है। ठीक है, उसके बाद जो है वो अपने को समाज में एक बोझ स्वरूप देखना शुरू कर देते हैं कि भाई हम तो कोई काम कर ही नहीं रहे हैं, यानी कि हम घर पे और समाज में बोझ हैं, बल्कि दूसरे व्यक्ति जो हैं हमारे साथ वाले वो काम में लगे हुए हैं। तो ऐसे क्या हो रहा है, उसके मन में एक हीन भावना उत्पन्न हो रही है, एक नेगेटिविटी उत्पन्न हो रही है और उसका जो मेंटल लेवल है, मनोवैज्ञानिक स्तर, वो धीरे धीरे गिरता जा रहा है। ठीक है, चलिए अगला प्रभाव देखें, सामाजिक प्रभाव बेकारी का, कि समाज में कुरीतियों का बढ़ना, यानी कि सामाजिक कुरीतियों का बढ़ना। अब लोगों के पास रोजगार नहीं होगा तो क्या करेंगे वो, क्या करेंगे वो, <coughs> कोई चोरी करेगा, कोई डकैती करेगा, कोई छीना झपटी, ठगी, दहेज, ये सब गलत प्रथाएं जो हैं वो जन्म लेंगी। ठीक है, व्यक्ति चोरी करेगा, डकैती करेगा, छीना झपटी, ठगी, लोगों को मतलब ठगना क्या होता है कि जितना मूल्य उस वस्तु का नहीं है उससे ज़्यादा मूल्य पे जो है लोगों को सामान दे, ठीक है, या किसी गलत तरीके से उसका गलत प्रयोग कर ले। आगे की बात देखें, दहेज, दहेज की डिमांड करेंगे कि भाई किसी भी लड़की से शादी करनी है किसी भी व्यक्ति को, उसके पास उतना आय का साधन नहीं है, रोजगार नहीं है, तो अब भाई हमें दहेज चाहिए ताकि हमारी पूर्ति हो। दहेज एक कुप्रथा है जिसका जो कि एक गलत है, इसका प्रभाव जो है गलत है। ये क्या है, एक सामाजिक प्रभाव है, साथ ही साथ सामाजिक कुरीति भी है। तो बेरोजगारी के कारण जो है कुछ इस तरीके की गलत प्रवृत्तियां, गलत प्रथाएं जो है जन्म लेती हैं और इससे ही जो है क्या होता है, ये सारी प्रवृत्तियां जो है बेरोजगारों के बीच दिन ब दिन बढ़ती जाती हैं, जिसका प्रभाव सीधे समाज के ऊपर पड़ता है। अगला प्रभाव देखें, पलायन की प्रवृत्ति का जन्म होना। पलायन यानी कि एक जगह से दूसरी जगह मूव करना, एक जगह से दूसरी जगह जाना किसी विशेष उद्देश्य के लिए। ऐसा नहीं कि घूमने जाने को और वापस आने को फिर हम पलायन कर दें कि हम घूमने जा रहे हैं तो वो पलायन हो गया, नहीं। <coughs> किसी विशेष उद्देश्य के लिए एक जगह से जाकर, एक क्षेत्र से जाकर दूसरे क्षेत्र में या दूसरी जगह में जाके बस जाना, रहने लगना, उसको क्या कहा जाता है, उसको पलायन कहा जाता है। तो व्यक्ति बेरोजगार होने के कारण रोजगार की खोज में अपने पैतृक स्थान छोड़कर अन्य स्थान पर जाने को मजबूर हो जाता है, उसे क्या कहा जाता है, पलायन। वे अपने घर, परिवार, समाज और संस्कृति से तो दूर हो ही जाते हैं, साथ ही साथ कई स्तर पर भी उपेक्षाओं का सामना करना पड़ता है। यानी कि उपेक्षाओं का सामना कैसे, दूसरी जगह जाएंगे, वहाँ की जो संस्कृति होगी, जो कल्चर होगा, जो रहन सहन खान पान होगा, वो उनकी संस्कृति, उनके रहन सहन खान पान से अलग होगा, डिफरेंट होगा। तो क्या होगा कि भाई ग्रामीण क्षेत्र से कोई व्यक्ति शहरी क्षेत्र में रोजगार की तलाश में जा रहा है, तो ग्रामीण परिवेश में पले बड़े व्यक्ति का रहन सहन, खान पान, बोली वाणी थोड़ी अलग होगी, तो उसको शहरी व्यक्तियों के सामने जो है उपेक्षा यानी कि थोड़ा नीचा फील होगा। क्लियर हुई बात? तो <coughs> बेकारी का सामाजिक प्रभाव पलायन की प्रवृत्ति को जन्म देता है, तो किस तरीके से व्यक्ति को उस उपेक्षा का सामना करना पड़ता है, ये बात आपको समझ में आ गई होगी पलायन की प्रवृत्ति के जरिए। <coughs> अब क्या होगा भाई, जब व्यक्ति पलायन करके जाएगा तो उसको क्या होगा, अगर जितनी मजदूरी पे काम मिल रहा है उतने पे ही काम करना पड़ेगा, यानी कि कम पैसा मिल रहा है तो कम में भी काम करना पड़ेगा, क्योंकि उसे ये लगेगा कि चलो काम तो मिल रहा है, रोजगार तो नहीं कहे जाए, बेरोजगार तो नहीं कहे जाएंगे, रोजगार तो मिलेगा। तो व्यक्ति जो है कम मजदूरी पर काम करने को भी विवश या मजबूर हो जाते हैं। तो बिहार में ऐसी स्थिति ज़्यादा देखी जाती है। तब पलायन स्थायी रोजगार की गारंटी नहीं देता है। पलायन जो है आपको स्थायी रोजगार नहीं देता कि रोजगार आपको हमेशा ताउम्र के लिए परमानेंट दिया गया हो। क्लियर हुई ये बात? चलिए अब बढ़े आगे। <coughs> आर्थिक प्रभावों के बारे में जाने तो आर्थिक प्रभाव में पहला प्रभाव है, क्या है पहला प्रभाव? प्रति व्यक्ति आय की कमी, पर कैपिटा इनकम कम होना, निम्न जीवन स्तर, आर्थिक मंदी का खतरा बना रहना, कर्ज बोझ में बढ़ोतरी यानी कि दिन ब दिन व्यक्ति का कर्ज बढ़ता जाना, उसके बाद संसाधन का उचित उपयोग ना हो पाना। ठीक है, ये सब क्या है? आर्थिक प्रभाव है। अभी अपन ने बहुत ही शॉर्ट में देखे, अब इनकी भी डिटेल हम देख लेते हैं। पहला प्रभाव जो आर्थिक प्रभाव है वो है प्रति व्यक्ति आय की कमी। अब प्रति व्यक्ति आय की कमी कैसे आर्थिक प्रभाव को जन्म दे रही है? तो बेकारी की अवस्था में प्रति व्यक्ति आय कम रहती है, जो कि व्यक्ति के आर्थिक पक्ष को प्रभावित करती है। बेरोजगारी है तो व्यक्ति कम मजदूरी पे भी काम करने को तैयार हो जाता है, तो जिससे उसकी इनकम कम है। इनकम कम है तो बचत नहीं होगी, बचत नहीं होगी तो पूंजी कैसे बनेगी? तो व्यक्ति का क्या हो रहा है, आर्थिक पक्ष जो है वो मजबूत नहीं हो पा रहा, कमजोर होता जा रहा है। ठीक है, दूसरी बात करें कि निम्न जीवन स्तर। <coughs> अब जब प्रति व्यक्ति आय कम होगी तो व्यक्ति का जीवन स्तर भी निम्न होगा, अच्छे से वो रह नहीं पाएगा, अच्छे से खा नहीं पाएगा, तो रहन सहन, खान पान, वेश वेशभूषा ये सब निम्न स्तर के हो, हो जाएंगे। फलस्वरूप व्यक्ति आर्थिक रूप से कमजोर होता जाता है। क्लियर हुई ये बात? तो दो कारण, दो प्रभाव देखे अपन ने। तीसरा आर्थिक प्रभाव है आर्थिक मंदी का खतरा। बेकारी के कारण आर्थिक मंदी का खतरा कैसे? तो बेरोजगारी में वृद्धि अगर हो रही है, बेरोजगारी में वृद्धि जो है वो मंदीग्रस्त अर्थव्यवस्था का सूचक है, यानी कि आपके देश की अर्थव्यवस्था में मंदी आने वाली है। संसाधनों की बर्बादी भी होती है जिन्हें अन्य परिस्थितियों में उपयोगी ढंग से नियोजित किया जा सकता है, यानी कि जिन संसाधनों का अच्छे से उपयोग किया जा सकता है उनका उपयोग ना होके उनका उनकी बर्बादी शुरू हो जाती है। अब कैसे? जैसे कि लोग <coughs> लोग क्या है, आप और हम क्या है, एक संसाधन है, एक मानव संसाधन है, एक ह्यूमन रिसोर्स है। तो यदि लोगों को संसाधन के रूप में प्रयोग नहीं किया जा सका तो स्वाभाविक रूप से वे अर्थव्यवस्था पर बोझ बनकर रह जाएंगे, यानी कि मानव श्रम का उचित उपयोग ना होने की वजह से अर्थव्यवस्था प्रभावित होगी, क्योंकि लोग कमा नहीं पाएंगे तो वो भारत की अर्थव्यवस्था पर या किसी भी देश की अर्थव्यवस्था पर बोझ ही रहेंगे। उसके बाद हम देखें चौथा प्रभाव, देखें चौथा आर्थिक प्रभाव बेरोजगारी का, संसाधनों का उचित उपयोग ना होना।
अब पूंजी नहीं रहेगी लोगों के पास तो जो संसाधन है वो बेकार पड़े रहेंगे, क्योंकि उन संसाधन का उपयोग ही नहीं होगा। तो कम पूंजी के कारण प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग अर्थव्यवस्था में व्यापक रूप में नहीं किया जा सकता। जब संसाधनों का उपयोग नहीं हो पाएगा तो क्या होगा? जब संसाधनों का उपयोग नहीं होगा तो संसाधन बेकार पड़े रहेंगे। संसाधन बेकार पड़े रहेंगे तो रोजगार लोगों को कैसे मिलेगा? मतलब संसाधन बेकार पड़े रहने से लोगों को रोजगार भी नहीं मिल पाएगा। तो संसाधनों का उचित उपयोग ना होना किस तरीके से बेकारी या बेरोजगारी को जन्म देता है, ये चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। तो इस तरीके से, इस तरीके से हमने बेरोजगारी के कारण पड़ने वाले कुछ सामाजिक और कुछ आर्थिक प्रभावों के बारे में जाना। और ओवरऑल बात करें तो इस चैप्टर में हमने क्या-क्या जाना। <coughs> इस चैप्टर के जरिए हमने berojgari kya hai, बेरोजगारी के प्रकार क्या हैं, बेरोजगारी के दो प्रकार, ग्रामीण बेरोजगारी और शहरी बेरोजगारी। ग्रामीण बेरोजगारी के दो प्रकार कौन-कौन से? मौसमी बेरोजगारी और प्रच्छन्न बेरोजगारी यानी कि छिपी हुई बेरोजगारी। दूसरा प्रकार शहरी बेरोजगारी। शहरी बेरोजगारी के तीन प्रकार, शहरी बेरोजगारी के तीन प्रकार, शिक्षित बेरोजगारी, औद्योगिक बेरोजगारी और तीसरी कौन सी? तीसरी तकनीकी बेरोजगारी के बारे में जाना। उसके बाद हमने जाना बेरोजगारी के क्या कारण हो सकते हैं, फिर उन कारणों को जानने के बाद कैसे बेरोजगारी को दूर किया जा सकता है, उसके लिए कुछ सरकारी प्रयासों के बारे में जाना, कुछ सरकारी योजनाओं के बारे में जाना और साथ ही साथ कुछ गैर सरकारी प्रयासों के बारे में जाना कि किस तरीके से गैर सरकारी प्रयासों के द्वारा भी बेरोजगारी को कम किया जा सकता है। इतने सबके बाद हम पहुंचे कहाँ पे? <coughs> बेरोजगारी के प्रभाव पे, कि बेरोजगारी के प्रभाव किस किस तरीके से पड़ते हैं। तो दो तरीके के प्रभावों के बारे में जाना कि किस तरीके से बेरोजगारी के समाज पर प्रभाव पड़ते हैं यानी कि सामाजिक प्रभाव पड़ते हैं, और किस तरीके से बेरोजगारी के आर्थिक प्रभाव पड़ते हैं यानी कि आर्थिक रूप से किस तरीके से देश की अर्थव्यवस्था बेरोजगारी के कारण चरमरा जाती है या नीचे गिरने लगती है, इसके बारे में जाना। तो ओवरऑल आज हमने अपना कंप्लीट चैप्टर रिवीजन किया, किसका? Class 9 social science economics में बेरोजगारी का जो चैप्टर है उसका one shot revision आप तक पहुंचाया गया। उम्मीद है अब आपको ये पूरा चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, कहीं भी कोई भी डाउट नहीं होगा। डाउट है भी अगर तो आपको एक कमेंट बॉक्स दिया गया है, वहां आप कमेंट करके आप अपने सवाल पूछ सकते हैं, जो भी आपके मन में डाउट्स हैं वो क्लियर कर सकते हैं। तो <coughs> जो है इस चैप्टर को यहीं पर खत्म किया जाता है। आगे अब क्या करना है, आगे जो है, आगे के सेशन को अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, चाहते नहीं, आपको करना ही है ज्वाइन, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एकदम फ्री में पूरी क्वालिटी एजुकेशन, आपकी पूरी स्कूल एजुकेशन इस प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है। यहाँ पे आपको हर एक चीज़, हर एक सामग्री जो है आपको अवेलेबल कराई जा रही है। कहाँ पे उपलब्ध है ये सारी चीज़ें? हमारे यूट्यूब चैनल पर, एप्लीकेशन पर और Magnet Brains की वेबसाइट पर अवेलेबल है। साथ ही साथ आपको यहाँ पे एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स दिख रहा है, इसमें एक लिंक दी हुई है जहाँ से आप क्या कर सकते हैं, <coughs> ई नोट्स और ई बुक्स दोनों अवेल कर सकते हैं। हम प्रोवाइड कराते हैं आपको क्या, ये सारे टॉप कोर्सेज, हमारे ये टॉप कोर्सेज हैं। कौन-कौन से हैं ध्यान से सुनना, cbse इंग्लिश मीडियम, ठीक है। दूसरी बात, दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट बात है, दूसरी सबसे सबसे इंपॉर्टेंट कोर्स कौन सा है, cbse Hindi मीडियम का कोर्स दे रहे हैं हम। यहाँ पे UP board, bihar board, mb board, तीन बोर्ड के कोर्स आप, आपको कराए जा रहे हैं। <coughs> उसके बाद आपके लिए कुछ स्पेशल कोर्सेज भी हैं, स्पोकन इंग्लिश, सीयूईटी, एनटीएससी और ओलंपियाड। तो आपको कहीं और जाने की आवश्यकता क्यों है जब एक ही प्लेटफॉर्म पर बिल्कुल मुफ्त में क्वालिटी एजुकेशन आप तक पहुंचाई जा रही हो, तो आपको कहीं और जाने की आवश्यकता है ही नहीं। तो आपको क्या करना है, आज के सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और सारी अपडेट जानने के लिए आपको चैनल से जुड़े रहना है। और चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को जल्दी से फटाफट से पहली फुर्सत में आपको सब्सक्राइब करना है। और Magnet Brains यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम पर भी अवेलेबल है। तो बने रहिए, जुड़े रहिए हमारे साथ, पढ़ते रहिए, खूब आगे बढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.